नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों 16 अक्टूबर 2020 डीएलएड के इतिहास का सबसे काला दिन। शांतिपूर्वक तरीके से डीएलएड के छात्र अपनी मांग रख रहे थे सरकार के सामने और उसके बदले में सरकार ने उनको दिया लाठी का तोहफा। तो दोस्तों 16 अक्टूबर 2020 को डीएलएड के इतिहास में काला दिन के रूप में लिखा जाएगा। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं निवेदन करना चाहता हूं कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का निशान जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको लगातार मिलते रहें। दोस्तों बड़े ही दुख की बात है कि 16 अक्टूबर 2020 को डीएलएड इतिहास का सबसे बुरा दिन है। दोस्तों यहां पर रजत सिंह के नेतृत्व में डीएलएड 2017 बैच और 2018 बैच के बैक प्रशिक्षु एससीईआरटी में धरना दे रहे थे अपनी जायज मांग को लेकर कि जितने भी बैक प्रशिक्षु हैं उनको भी यूजीसी गाइडलाइंस के अनुसार प्रमोट कर दिया जाए। दोस्तों ले चलते हैं आपको पीछे। दिनांक 12 अक्टूबर 2020 से लगातार रजत सिंह के नेतृत्व में इको गार्डन लखनऊ में शांतिपूर्वक तरीके से धरना आयोजित कराया जा रहा था, जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही मांग थी कि बैक प्रशिक्षुओं को भी फ्रेश प्रशिक्षुओं की तरह प्रमोट किया जाए। यूजीसी जो कि देश की सबसे बड़ी शैक्षिक संस्था है, उसने जब ये निर्देश दे दिया है साफ-साफ कि बैक प्रशिक्षुओं को भी प्रमोट किया जाना है अगले सेमेस्टर के लिए, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार यूजीसी की गाइडलाइन ना मानकर अपनी गाइडलाइन चला रही है और उसने बैक प्रशिक्षुओं को प्रमोट करने से साफ मना कर दिया है। बैक प्रशिक्षुओं को प्रमोट कराने के जिम्मा डीएलएड 2017 बैच के प्रदेश अध्यक्ष रजत सिंह ने उठाया और उन्होंने सभी बैक प्रशिक्षुओं को बुलाया कि आप यहां आएं और शांतिपूर्वक रूप से धरना देकर अपनी बात मनवाने का प्रयास करें। उनके बुलाने पर सैकड़ों हजारों अभ्यर्थी इको गार्डन लखनऊ में पहुंच गए धरने को समर्थन देने के लिए। पिछले 3-4 दिन से लगातार रजत सिंह और एससीईआरटी के अधिकारियों के बीच कई राउंड वार्ता चली, जिसमें साफ-साफ बताया गया कि 15 अक्टूबर या फिर 16 अक्टूबर को शिक्षा मंत्री जी धरना स्थल पर आएंगे और आप लोगों को लिखित आश्वासन देंगे कि आप सभी बैक प्रशिक्षुओं को प्रमोट किया जा रहा है। लेकिन एससीईआरटी के अधिकारियों के वादे के अनुसार हमारे बैक प्रशिक्षु लगातार रात के 8 बजे तक इको गार्डन में मौजूद रहे। 8 बजे तक भी शिक्षा मंत्री और उनके एससीईआरटी के कोई भी अधिकारी इको गार्डन लखनऊ के धरना स्थल पर नहीं पहुंचे।
जिसके अनुक्रम में डीएलएड छात्र जो कि बैक प्रशिक्षु वहाँ पर धरना प्रदर्शन कर रहे थे, रजत सिंह के नेतृत्व में एससीईआरटी जाना चाह रहे थे। वहाँ पर धीरे धीरे कुछ समूहों में एससीईआरटी छात्रों ने जाना शुरू कर दिया। लेकिन तभी डीएलएड के कुछ अन्य नेताओं ने, जिन्हें रजत सिंह द्वारा गद्दार की श्रेणी में रखा गया है, उन लोगों ने पीएसी और पुलिस फोर्स को सूचित कर दिया कि ये लोग एससीईआरटी जा रहे हैं, एससीईआरटी का घेराव करने। वहाँ से सूचना लगते ही तत्काल पुलिस और पीएसी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इको गार्डन में तैनात कर दी गई। लेकिन वहाँ पुलिस और फोर्स पीएसी आने से पहले काफ़ी छात्र समूहों में निकल चुके थे, लेकिन जो हमारे नेतृत्वकर्ता थे रजत सिंह एंड टीम, वही मौजूद थी तो कम से कम उन्हें एक घंटे तक पुलिस द्वारा बंधक बनाया गया। उसके बाद रजत सिंह कैसे भी वहाँ से निकलकर एससीईआरटी पहुँचे, जहाँ पर पहले से ही अधिकतम बैक प्रशिक्षु पहुँच चुके थे। बैक प्रशिक्षु जब वहाँ पहुँच चुके थे, फिर वहाँ रजत सिंह पहुँचे और फिर उसके बाद उन्होंने एससीईआरटी का घेराव किया। लगभग आधा घंटा एससीईआरटी के घेराव के बाद अपनी जायज़ मांगे वहाँ रखी गई, जिसके बदले में ऊपर से आदेश आया। ऊपर से कहाँ से आदेश आया ये सब आप अच्छे से समझ सकते हैं। इस समय उत्तर प्रदेश में भाजपा सत्तारूढ़ पार्टी है। ऊपर से आदेश आने का मतलब है कि मंत्री जी ने आदेश किया होगा, मुख्यमंत्री जी ने आदेश किया होगा, जिसने भी आदेश किया हो उनके आदेश पर उत्तर प्रदेश पुलिस आती है और डीएलएड के छात्र जितने भी शांतिपूर्वक तरीके से धरना प्रदर्शन कर रहे थे अपनी जायज़ मांगों को लेकर, उनके ऊपर बहुत निर्मम तरीके से बर्बरतापूर्व लाठी चार्ज किया, जिसमें हमारे कई साथियों को काफ़ी गंभीर चोटें आईं। दोस्तों, जो हमारा नेतृत्व कर रहे थे रजत सिंह प्रदेश अध्यक्ष, जो कि डीएलएड 2017 बैच के हैं, उनके ऊपर भी काफ़ी लाठियाँ बरसाई गई। दोस्तों, जैसा कि आप फ़ोटो में देख पा रहे हैं, इस फ़ोटो में रजत सिंह काफ़ी परेशान से दिख रहे हैं, क्योंकि इनके ऊपर कम से कम 20 लाठियाँ पुलिस वालों ने बरसाई है। हमारी जो डीएलएड की छात्राएँ हैं, जो हमारी बहनें हैं, जो छात्रा प्रशिक्षु हैं, उनके ऊपर भी पुरुष पुलिस द्वारा लाठी बरसाई गई, जो कि पूरी तरह से कानून के खिलाफ है। यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार ने बिल्कुल भी कोई रियायत नहीं बरती कि हम जो कार्य करवा रहे हैं पुलिस के द्वारा वो बिल्कुल ही गलत है। जो जेंट्स पुलिस थी उसने हमारे महिला प्रशिक्षुओं को काफी मारा, काफी लाठियाँ चार्ज की और उसके बाद उन सभी प्रदर्शनकारी यानी जो हमारे बैक प्रशिक्षु भाई बहन हैं, उनको वहाँ से खदेड़ दिया गया, वहाँ से हटा दिया गया। इसके बाद हमारे जो बैक प्रशिक्षु हैं, वो सड़क पर जाते हुए अपनी व्यथा बताते हुए, नारेबाजी करते हुए वहाँ से निकल गए। दोस्तों, आज यानी जो 16 अक्टूबर 2020 का है, वो डीएलएड इतिहास का सबसे काला दिवस है, क्योंकि आज ही के दिन उत्तर प्रदेश सरकार ने डीएलएड प्रशिक्षुओं की जायज मांग को कुचलते हुए उन पर बहुत भयंकर तरीके से लाठीचार्ज किया। दोस्तों, इस बात का मैं पूरी तरह से विरोध करता हूं और सिर्फ मैं ही क्या, इस पूरे देश के सभी नागरिक इस बात का विरोध करते हैं कि अगर कोई जायज मांग कर रहा है तो उसकी मांग को पूरा किया जाना चाहिए, ना कि उसके बदले उसको लाठीचार्ज किया जाए। हमारे डीएलएड बैक प्रशिक्षुओं को ऊपर काफी ज्यादा अत्याचार किया गया है, तो इसीलिए दोस्तों मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहता हूं जो घर बैठे इस वीडियो को देख रहे हैं कि अगला रजत सिंह का आदेश आते ही जो भी जैसा भी वो निर्देश देंगे आप लोगों को वो करना चाहिए। दोस्तों, अगर आपके लिए आप अपने घर में बैठे हैं और आपकी बैक लगी हुई है और आपके लिए वहां पर रजत सिंह और उनकी टीम पूरी तरह से आप लोगों के लिए लगी हुई है, तो आप लोगों को भी उनका साथ देना चाहिए। ये मान के चलिए कि अगर आज हमारे पास दस हजार की संख्या बल होती तो पुलिस वाले लाठी चार्ज नहीं कर सकते थे। तो इस बात का जरूर ख्याल रखिए कि अगर आपको अपना लाभ दिख रहा है तो कम से कम आप वहां जरूर जाइए। ये इसमें आपका सिर्फ और सिर्फ आपका ही स्वार्थ निहित है। अगर आपको प्रमोट होना है तो रजत सिंह के आदेश का इंतजार कीजिए और जैसे ही रजत सिंह कोई आदेश या निर्देश दें उसका तत्काल रूप से पालन होना चाहिए, क्योंकि जितने भी हमारे एससीईआरटी पर साथी मौजूद थे एससीईआरटी का घेराव करने के लिए, वो सब अभी भी लखनऊ में ही हैं, वो कहीं गए नहीं हैं। अभी आने वाले समय में अगले एक या दो घंटे में या तीन चार घंटे में रजत सिंह कोई ना कोई आदेश या निर्देश जरूर देंगे और हम सभी बैक प्रशिक्षुओं को उस आदेश निर्देश का पालन करना ही होगा। अगर आपको प्रमोट होना है, अगर आप थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा देने के लिए तैयार हैं तो आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं, लेकिन अगर आप प्रमोट होना चाहते हैं तो आपको रजत सिंह की बात को मानना पड़ेगा। दोस्तों, रजत सिंह हमारे डीएलएड समस्त बैचों के शेर हैं। दोस्तों, इनके साथ जिन भी अन्य नेताओं ने गद्दारी की है उनको डीएलएड परिवार कभी भी माफ नहीं करेगा। जिसने भी रजत सिंह की मुखबिरी पुलिस और पीएसी और अन्य अधिकारियों से की, उनको डीएलएड परिवार कभी भी माफ नहीं करेगा। दोस्तों, आप लोगों की उन नेताओं के बारे में क्या राय है हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताएं। और दोस्तों, आज के इस लाठी चार्ज और सरकार की तानाशाही के बारे में आपकी क्या राय है वो भी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।
दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये सारी जानकारी आपको सही लगी होगी, पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और आज का 16 अक्टूबर 2020 का दिन डीएलएड इतिहास का काला दिवस के रूप में घोषित किया जाता है और डीएलएड इतिहास का काला दिन माना जाएगा, जिसमें जबरदस्ती बिना किसी कारणवश हमारे डीएलएड के प्रशिक्षुओं पर सरकार द्वारा लाठी चार्ज किया गया। तो दोस्तों, इसी के साथ वीडियो को खत्म करता हूं। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दे ताकि सभी तक ये जानकारी पहुंच जाए। और दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का निशान जरूर दबा लें ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको पास सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।